बाचीन ताइवान की तो ताइवान ने चीनी ड्रोन मार किराने का दावा किया है ताइवान के शिहू आयलेट में उडान भर रहा था UAV और डिफेंस अटाक में चीनी ड्रोन धराशाई ये ताइवान का दावा ताइवान के आसपास आजहाज तिरपन बी एले पिमान ये डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से जानकारी दीखी है चीन ताइवान की तनतनी कम नहीं हो रही है उपर समयली की कारवाई आगे में घीव का काम कर रही है ताइवान अब तक चीन के ड्रोन को गोलिबारी से बहगाता रहा था लेकिन ताइवान डिफेंस मिनिस्ट्री ने पुष्टी की है कि उसने पहली बार एक चीने ड्रोन को मार किराया है कल दोपेर ये ड्रोन शीहू आइलेट में प्रतिबंदिश शेतर में उड़ रहा था दावा किया जा रहा है कि सैनिकों ने S.O.P. का पारन किया और ड्रोन को भगाने की कोशिश की सिग्नलिंग फ्लियर फायर किये गए लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ जिसके बाद उन्होंने डिफेंस अटेक में ड्रोन को मार गिराया इस बीच अमेरिका लगातार चीन को आखे दिखा रहा है ताइवान स्टेट में दो वाट्शिप गुजरने के बाद चीन ने जो एतरास जताया था बावजूदिस के यूएस लगातार उसके इलाके में मंड़ा रहा है ताइवान एडिस से मिली जानकारी के अनुसार कतिक तोर पर अमेरिके हलिकॉप्टर्स लगातार दो दिन चीनी समुदरी श्वेतर में गुसे यूएस में 60 सीहॉक्स ने चीन की 12 नॉटिकल मिल समुदरी सीमा के अंदर उडान भरी चीन के खिलाफ अकरामक होए ताइवान को लेकर बड़ी खबर है ताइवान के विदेश मंतरी जॉसिफ का बयान सामने आया है कि चीन ने अगर हमला किया तो ताइवान पीछे नहीं हटने वाला चीन के हमले का जवाब ताइवान जरूर देगा चीन को लेकर ताइवान ने अपना रवया बिलकुल सक्त कर लिया है ताइवान के विदेश मंतरी ने न्यूस चैनल DAWO को दिये इंट्रिव्यू में रूस के खलाफ यूकरिन के स्टैंड की तारीफ की है और कहा है कि वक्त पढ़ने पर वो भी पीछे नहीं हटेगा विदेश मंतरी ने अपने इंट्रिव्यू में चीन को ताकीत की है कि ताइवान जल डमरू मध्य में सैन्ने गतिविद्या बंद करे ताइवान भी अपने सैन्ने शक्ती बढ़ा रहा है लेकिन वो आत्मरक्षा के लिए है किष्ध अवार राफ भाफ बेर के प्रहों लाफ बाफ लत्व में बुट्या है इस बीस्ट बड़ाब लाफ बच्ती एक बड़ा राफ बंद कर बाफ बाहा है अःवान बदिद है अवार चावना टाफ मॉबम ऑने साव आवान है चंदन उगाएंगे तो चोर आएंगे बेच नहीं सकते ये सोच कर आप चिंतित हो क्या अगर 130 करोड में चंदन उगाने वाले आपको सिखा है तो तो देरी क्यों फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें